दरवाजा चाट तेरी
कटूँगा।
चाट दूंगा चाहिए चाट
भैया।
तेरी।
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। मध्य प्रदेश से मानवता को शर्मसार करने वाली एक के बाद एक तस्वीर सामने आ रही है। पहला आपने देखा कि मध्य प्रदेश के सीधी जिले में आदिवासी पर पेशाब करने का मामला सामने आया, आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, बुलडोजर भी चला दिया उसके घर पे। उसके बाद शिवपुरी से एक और मामला सामने आता है जहां पर दलित के साथ मारपीट, उसके गले में चप्पलों की माला पहनाकर उसका जुलूस निकाला गया और उसके मुंह में गंदगी डाली गई, जिसके बाद उन आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया। अब एक और चौंकाने वाला मामला सामने आ रहा है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर से मानवता की सारी हदें पार करने वाला ये मामला, जिसमें आरोपी जो हैं वो अपनी गाड़ी में एक मुस्लिम युवक का अपहरण करते हैं और उसके बाद उससे मारपीट करते हैं, गाली गलौज करते हैं और हद तो तब हो गई जब आरोपी अपने पैर के तलवे उस मुस्लिम युवक को चाटने के लिए कहते हैं। इस पूरे मामले का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इसे लेकर क्या कुछ खबरों में है वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आपको ये वीडियो दिखाऊंगी। इस वीडियो को पत्रकार विष्णुकांत शेयर करते हैं। वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि पेशाब मामले के बाद एमपी के ग्वालियर का एक वायरल वीडियो सामने आ रहा है। वीडियो में कुछ लोग एक कथित मुस्लिम व्यक्ति को तलवा चाटने के लिए मजबूर कर रहे हैं और उसकी बेरहमी से पिटाई कर रहे हैं। तो गाड़ी में इन लोगों ने मुस्लिम युवक का अपहरण किया है और उसके बाद इसकी खूब जमकर पिटाई की, चप्पलों से इसकी पिटाई की, लगातार वो उसे गाली भी दे रहे हैं और उसके बाद उसे अपने पैर के तलवे चाटने को कहते हैं। आप देखिए मध्य प्रदेश से एक के बाद एक ऐसे मामले सामने आ रहा है। सबसे पहले वीडियो का पहला हिस्सा देखिए जिसमें वो उसको अपने पैर दबाने के लिए कहता है। पहले तो वो कहता है कि मेरे पैर दबा, मेरे पैर चाट, और उसके बाद युवक किस तरीके से डरा हुआ है, सहमा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग गाड़ी में उस युवक के साथ बेरहमी से मानवता की सारी हदें पार कर रहे हैं। वीडियो का पहला हिस्सा देखिए।
गोलू गुजर कौन है? बाप है? हाँ, छी छी घोड़े दबा दबा।
तेरी चीपा तेरी।
वीडियो का पहला हिस्सा आपने देखा। अब वीडियो का आगे का हिस्सा देखिए जिसमें मानवता की सारी हदें पार कर दी गई हैं। वीडियो के आगे के हिस्से में जिसमें वो पीड़ित से अपने पैर चाटने के लिए कहता है, अपने तलवे चाटने के लिए कहता है। वो बकायदा अपना पैर जो है उसके सामने उसने रखा हुआ है और उसके बाद वो कहता है कि इसको चाट, मेरे तलवे को चाट। अब इसका वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दलित, आदिवासी, मुसलमानों के साथ मध्य प्रदेश में किस तरह का सुलूक किया जाता है, ये सब आपके सामने है। आपने देखा कि पहले दलित के साथ क्या हुआ, आदिवासियों को भी नहीं बख्शा जा रहा और मुसलमानों को तो आपने देखा ही कि किस तरीके से उनके खिलाफ लगातार अपराध जो है वो बढ़ रहे हैं, हिंसा लगातार बढ़ रही है। और अभी एक और मामला सामने आ गया। देखिए किस तरीके से वो शख्स पीड़ित, मुस्लिम पीड़ित से अपने पैर चाटने को कहता है, अपने तलवे चाटने पर उसे मजबूर करता है। वीडियो देखिए।
दरवाजा चाट चाट तेरी
कटूँगा।
चाट दूंगा यहीं चाट।
भैया।
चाट चाट दे तेरा भाई तेरा।
इस दौरान आरोपी जो है वो चलती गाड़ी में मुस्लिम युवक के साथ जमकर मारपीट भी करता है। वीडियो का छोटा सा हिस्सा देखिए जिसमें वो उसे लगातार मार रहा है। इस दौरान वो लगातार उसके साथ गाली गलौज भी करता है, उसको गंदी और भद्दी गालियां देता है, कई तरह की बातें भी कहता है और जमकर बुरी तरह से जो है उसको मारता भी है। देखिए वीडियो का ये आखिरी हिस्सा।
तेरी।
तो ये वीडियो आपने देखा, ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है और इसे लेकर बीजेपी की खूब किरकिरी हो रही है। बीजेपी को खूब खरी खोटी सुनाई जा रही है, क्योंकि मध्य प्रदेश के सीधी जिले में जब आदिवासी पर पेशाब करने का मामला सामने आया तो बीजेपी इस पर लीपापोती करने पर लग गई। आरोपी को लेकर कहा गया कि आरोपी भाजपा से जुड़ा हुआ है, भाजपा के विधायक का प्रतिनिधि है, भाजपा का कार्यकर्ता और नेता भी है। और उसके बाद मध्य प्रदेश के जो सीएम है वो एनएसए लगाने की बात करने लगे, ठोस कार्रवाई करने की बात करने लगे, यहाँ तक कि पीड़ित को अपने घर बुला करके उसके पैर धोकर उसको शॉल उड़ाकर सम्मान भी करने लगे। लेकिन अब इनकी मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। आपको बता दें कि सीधी में जो कांड हुआ है, पेशाब कांड, उससे पहले ही बीजेपी की किरकिरी हो रही है। ब्राह्मण और आदिवासी समाज बीजेपी से नाराज है। अब यहाँ पर मुसलमानों के मुस्लिम समुदाय के लोग जो हैं वो भी मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान से खासा नाराजगी निकालेंगे। इसी के साथ विष्णुकांत का दूसरा ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ज्यादा जानकारी देते हुए विष्णुकांत ने यहाँ पर बताया कि एसएसपी जयराज कुबेर ने बताया है कि पीड़ित का नाम मोहसिन है और वो डबरा तहसील के जंगीपुरा का रहने वाला है। आरोपियों की पहचान भी हो गई है। आरोपियों की पहचान गोलू गुर्जर और एक दूसरे ने, एक अन्य ने मोहसिन का अपहरण कर लिया और उसे अपने साथ गाड़ी में ले गए, जिसके बाद उसके साथ मारपीट की गई, भद्दी गालियां दी गई और यहां तक कि उसे अपने पैर के तलवे चाटने पर भी मजबूर किया गया। ईटीवी भारत की खबर मैं आपके सामने रख रही हूं, उसमें विस्तार से पूरा मामला बताया गया है। चर्चा ये भी हो रही है कि ये वीडियो जो है वो आठ से दस दिन पुराना है, लेकिन इस वीडियो को गाड़ी में बैठे ही एक शख्स ने शुक्रवार को सोशल मीडिया पर वायरल किया है। क्यों वायरल किया है आप अच्छे से समझ सकते हैं। किस तरीके से लगातार अल्पसंख्यकों को डराने धमकाने की कोशिश की जा रही है और उसी के सिलसिले में एक के बाद एक जो है इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं मध्य प्रदेश से। इसकी हेडलाइन में लिखा है, अब तो हद हो गई, सीधी के बाद ग्वालियर में आ, मुस्लिम युवक से क्रूरता, कार में बेरहमी से पीटा, तलवे चटवाए। आगे लिखा है कि मध्य प्रदेश में इन दिनों मानवता को शर्मसार करने वाले मामले लगातार सामने आ रहे हैं। सीधी पेशाब कांड के मामले ने जहां सभी को झकझोर के रख दिया, वहीं अब एक और मामला मध्य प्रदेश के ग्वालियर से सामने आ रहा है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ युवक एक लड़के को चप्पल से बेरहमी से पीट रहे हैं। इतना ही नहीं, हद तो तब हो गई जब वो युवक उस लड़के से तलवे चाटने को कह रहे हैं। वीडियो आपने पूरा देखा है और उस वीडियो में आपने सभी को सब कुछ साफ साफ देखा है, जिसमें वो किस तरीके से उसे तलवे चाटने के लिए कह रहा है, भद्दी भद्दी गालियां दे रहा है। आगे लिखा है, ग्वालियर जिले में अमानवीयता का एक वीडियो जमकर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वायरल वीडियो को डबरा का बताया जा रहा है। वायरल वीडियो में कुछ लोग एक जीप में सवार होकर उसमें एक व्यक्ति को डालकर ले जा रहे हैं। जीप में सवार युवक उस लड़के की जूत, उस लड़के की जूतों से न सिर्फ पिटाई कर रहे हैं, बल्कि उन्हीं में से एक युवक उससे अपने पैरों के तलवे भी चटवा रहा है। इस वीडियो को वायरल होने के बाद पुलिस ने घटना को संज्ञान में लिया। पुलिस अब ये पता कर रही है कि इस मामले का फरियादी उसे कैसे और कहां मिला, जिससे अपराधियों के खिलाफ न सिर्फ उनमें नामों की तस्दीक हो बल्कि उनके खिलाफ अपराध भी दर्ज किया जा सके। पुलिस का कहना है कि अभी तक कोई भी आ, हमारे पास शिकायत लेकर नहीं पहुंचा है। पीड़ित से बात करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन पीड़ित तक अभी हम नहीं पहुंच पाए हैं। वीडियो डबरा के आसपास चलती कार में मोबाइल से बनाया गया है। वीडियो में सुनाई दे रहा है कि कथित तौर पर गोलू गुर्जर नामक एक युवक किसी मुस्लिम लड़के, जिसका नाम मोहसिन खान है, उसे पीटता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद इन लोगों ने मोहसिन खान को कहां से पकड़ा और उसे जीप में डालकर कहां ले गए, इस बात का खुलासा भी नहीं हुआ है, क्योंकि फरियादी अभी तक पुलिस के पास नहीं पहुंचा है। वहीं आपको बता दें कि पुलिस अधीक्षक ने क्या कहा है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक जयराज कुबेर ने बताया कि युवक का नाम मोहसिन खान है और वो जिले की डबरा तहसील में जंगीपुरा का रहने वाला है। उन्होंने बताया कि ये पिछले सात दिन से बानमोर अपने मामा के पास रह रहा था। आरोपियों ने फोन करके ग्वालियर कलेक्ट्रेट पर बुलाया और उसके बाद उसका अपहरण कर लिया और उसको गाड़ी में अपने साथ ले गए। एसीपी ने बताया कि इस मामले में दो आरोपियों को चिन्हित किया है। फरियादी युवक से संपर्क किया जा रहा है, लेकिन अभी तक कोई भी थाने में शिकायत लेकर नहीं आया है। वहीं चर्चा ये भी हो रही है कि ये वीडियो आठ से दस दिन पुराना है। अब अपनी स्क्रीन पर आर्टिकल देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि चर्चा ये भी है कि ये वीडियो आठ से दस दिन पुराना है। इसे जीप में सवार लोगों में से ही किसी एक व्यक्ति ने शुक्रवार को वायरल किया है। तो अमानवीयता की सारी हदें इस वीडियो ने लांघ दी हैं और आरोपी को ना ही सरकार का, ना ही प्रशासन का, ना ही कानून का और ना ही पुलिस का किसी का भी डर नहीं है। बाकायदा वो इस तरह की अमानवीय घटनाएं करते हैं, इस तरह से लोगों के लोगों को मारते पीटते हैं, तलवे चटवाते हैं और उसका बाकायदा एक वीडियो शूट करते हैं और सोशल मीडिया पर उसको वायरल करते हैं। इस वीडियो को वायरल करने का एक ही मकसद है कि अल्पसंख्यक मुसलमान, आदिवासी, दलितों के खिलाफ, दलितों के मन में जो है वो अपने लिए डर पैदा करें, ताकि वो हमारे सामने कुछ भी ना बोले। आप इस वीडियो को लेकर क्या राय रखते हैं? मध्य प्रदेश में जिस तरीके से एक के बाद एक मानवता की सारी हदें लांघी जा रही हैं, पहले सीधी जिले में, फिर शिवपुरी और अब ग्वालियर में मुस्लिम युवक को बेरहमी से मारते पीटते हैं और उससे अपने तलवे चटवाते हैं, तलवे चाटने को मजबूर करते हैं। आप इसे लेकर क्या सोचते हैं? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।